पेंटिंग विद वाटर, सो लेट्स दू इट तो दोस्तों आज हम ट्राय करेंगे पेंटिंग करना वाटर से और इसके लिए मैं यहाँ पे ले रहा हूँ कार्डबोर्ट क्यूंकि कार्डबोर्ड में सबसे ज़्यादा आसान हो जाता है पेंटिंग करना पानी से क्योंकि जैसे ही आप लगाते हो cardboard के उपर पानी वैसे ही cardboard का जो color है वो थोड़ा सा change हो जाता है जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते है आज की इस वीडियो में मैं यहाँ पे दो scenery painting बना रहा हूँ तो आप इस वीडियो को पूरा देखे और comment section में लिखे कि आपको कौन सा better लगा तो दोस्तों बहुत सारे जनने मेरे instagram handle को follow नहीं किया तो please जा के follow करे link दिया है description में और यहाँ पे मैंने brushes यूज किया है mostly round brush क्योंकि round brush से हमें पतले strokes देना आसान हो जाता है basically मैं यहाँ पानी ले रहा हूँ brush में और उसी से strokes draw कर रहा हूँ और दोस्तों मुझे यह painting बनाने में बहुत problems हुए क्योंकि जैसे ही मैं round brush से strokes को apply कर रहा था वो ऐसे ही जो है यह थोड़ा सा dry हो जा रहा था और जैसे ही यह dry हो रहा था वो ऐसे ही थोड़ा सा गयाब हो जा रहा था तो मुझे बार बार सेम जगह पे stroke सप्लाई करना पड़ रहा था तो हमारा painting कप्लेट हो चुगया तो do like, share and subscribe to my channel for more awesome videos थांकि फर वाचिंग